हर आदमी की संडे की छुट्टी होती है। उसी तरह दिल्ली एनसीआर के जितने ड्राइवर हैं वो सभी अब सोमवार को अपनी ऐप से छुट्टी रखेंगे। बिना ऐप के वो गाड़ी चलाना चाहे चला सकते हैं, लेकिन ऐप की अब छुट्टी रहेगी हर सोमवार।
मिल नहीं रहा जो हमें चाहिए।
मुस्कुरा रहे हैं, देखिए परेशानी झलक ही नहीं रही है, हाँ?
नहीं नहीं वो, वो थोड़ा मैडम
परेशानी है ही नहीं। देखिए शर्ट देख लीजिए इनकी, शर्ट तक सिलाई करके जो है पहन रहे हैं।
मत बोलो यार भाई, भाई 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 बोलो मत ना, अपने आप देख लो।
ये देखिए मतलब अपने दर्द को हंसकर छुपा रहे हैं, सच्चाई अगर जान ले तो।
जो पाँच सौ रुपये दे दो, हम आपको शाम को रिटर्न दे देंगे। बेगम ने एक शर्त रख दी कि शाम को अगर नहीं मिलेगा तब क्या होगा आपका। मैंने कहा जी बिरयानी बना लेना, भूख लगे खा लेना, कमाई होगा पाँच के जगह छः सौ रुपये दे देंगे। दे दी बेगम ने। जब हम कल काम किए दो हज़ार रुपये का, दो हज़ार का काम किए जी, तो उसमें मेरे जो सीएनजी फूक गए पंद्रह सौ रुपये का, बचे कुछ भी नहीं। जब हम घर गए तो रात को खाना भी नहीं मिला। बेगम ने घर से भी बाहर रात को निकाल दी, करा पाँच सौ, हाँ कि पाँच सौ रुपये मेरे कल वाले
निकाल दिया घर से बाहर।
माँ कसम खा के बता दो, तेज महल हो सकता है मैडम?
दो
माँ माँ।
अरे दिया रानी को बता रहा हूँ मैं कि तेजो महल हो सकता है क्या वो?
नमस्कार, मैं पूजा, आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। इस वक्त मैं मौजूद हूँ दिल्ली के जंतर मंतर। दिल्ली के जंतर मंतर पर यहाँ टैक्सी ड्राइवर मौजूद हैं। क्यों बार-बार ये मौजूद हो जाते हैं, क्यों बार-बार इन्हें बैठना पड़ता है सरकार के खिलाफ, अभी वो ही जान लेते हैं। पहले हम बात कर लेते हैं जनसेवा ड्राइवर पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जी से। क्या ऐसा मसला हो जा रहा है बार-बार आप लोगों को बार-बार धरना देने बैठना पड़ जा रहा है सर?
देखिए, ये सबसे जो बड़ी गलती है वो सरकार की है, सरकार की गलत नीतियों की है, जिसकी की वजह से हमें बार-बार यहाँ आना पड़ता है। आपने देखा होगा अप्रैल के महीने में सारे ही दिल्ली एनसीआर के ड्राइवर यहाँ इकट्ठे हुए थे, सारी संस्थाएँ इकट्ठी हुई थी और उन्होंने हड़ताल रखी थी 18, 19 और 20 तारीख की। 19 तारीख को दिल्ली के जो परिवहन मंत्री हैं कैलाश गहलोत जी, उन्होंने बुलाया था मीटिंग के लिए। हमारे 4 यूनियन के अधिकारी गए थे और 4 ड्राइवर गए थे। और मैं सबसे बड़ी कमी कहूँगा कि उस मीटिंग में मैं नहीं जा पाया, क्योंकि ड्राइवर का डिसीजन था कि पहली बार ड्राइवर जाके मिलेंगे। वहाँ पे उन्होंने बोला कि हमें एक हफ़्ते का समय दीजिए, हम आपके लिए कुछ डिसीजन निकाल के आपको करके देंगे। अभी वो लोग वापस भी नहीं आए थे यहाँ पे। यहाँ आके डिसाइड हुआ, हमने कहा एक हफ़्ते का समय उन्होंने मांगा है, एक हफ़्ते का ड्राइवर अपनी तरफ से समय दे रहे हैं, तो हम उनको 15 दिन का समय देते हैं। अगले दिन सुबह जब हम सो के उठे तो हमें मालूम पड़ा कि रातों रात उन्होंने 13 लोगों की कमेटी बना दी है और वो गहलोत जी ने तेरह लोगों की कमेटी बना दी है, जो उनके अपने लोग हैं, जो उनकी हाँ में हाँ मिला पाएँ।
किसने बना दी?
उस कमेटी में कोई भी सड़क से जुड़ा हुआ ड्राइवर, संस्था, association, union, even driver party का मेंबर भी नहीं है। क्योंकि आपने देखा होगा कि सत्ता में पक्ष के साथ साथ विपक्ष भी होता है, जो सरकार की कमियां बना बताता है, उनको गिनवाता है, जिस पे सरकार कार्य करती है। लेकिन यहाँ पे कोई भी विपक्ष का आदमी नहीं है, सिर्फ उनके अपने पक्ष के लोग हैं जो हर हाल में हाँ में हाँ मिलाते हैं। तो वो पंद्रह दिन पूरे होने के बाद चार तारीख को हमने दोबारा लेटर दिया कि आपके पंद्रह दिन पूरे हो गए हैं, आपने कोई भी डिसीजन नहीं निकाल के दिया है, ना तो हमारा रेट बढ़ाया है, जो 2013 में हमारा लास्ट रेट बढ़ा था उसके बाद आज तक रेट नहीं बढ़ा दिल्ली में टैक्सी का। और जो सीएनजी कैपिंग लगी थी कि हम इसको कभी भी 18-20 रुपये से ऊपर नहीं जाने देंगे, जो तीन महीने पहले चालीस रुपये थी, आज चौहत्तर रुपये हो चुकी है। किराया बढ़ा नहीं, सीएनजी डबल हो गई। जो एबिस्ट कंपनी है उन्होंने किराया बढ़ाने की जगह घटा दिया। 2013 जब ये शुरू हुई थी तब इन्होंने सोलह रुपये रेट रखा था, आज घटते घटते ड्राइवर को पाँच रुपये अस्सी पैसे से लेके और सात रुपये अस्सी पैसे तक ये दे रही हैं। जबकि पर किलोमीटर अगर हमारी गाड़ी एसी में रन करती है आज की डेट में, तो हमें नौ रुपये पर किलोमीटर पर कॉस्ट पड़ती है। ड्राइवर सिर्फ मजबूरी में चला रहा है क्योंकि उन्होंने दोस्तों से उधार लिया, अपना मकान गिरवी रखा, बीवी की जो गहने हैं वो कहीं गिरवी रखे, गाड़ी ली, क्योंकि गाड़ी उन्होंने अपने ऊपर ली है, ईएमआई उनको भरनी है, मेंटेनेंस उनको करनी है, टायर उनको डलवाने हैं, बैटरी उनकी ख़राब हो रही है, तो उनको कहीं ना कहीं कि बैंक वाले जो है गाड़ी उठाना ले जाएं, वो मजबूरी में चला रहे हैं कि हमारी किसी तरह किस्तें पूरी हो जाएं। उसके बाद आप देखें, उसके बाद आप देखेंगे, उसके बाद आप देखेंगे कि धीरे धीरे टैक्सी ट्रेड में से टैक्सियाँ कम हो जा रही हैं।
मजबूरी मैं बताता हूँ क्या है भाई साहब, ज़्यादा अच्छी तरीके से पहले आप बता लो।
आपने देखा होगा कि सर लगातार बढ़ता जा रहा है क्योंकि गाड़ियाँ हटती जा रही हैं।
अरे मैं बताता हूँ मजबूरी वाली बात सुनो।
पार्टी खड़ी करने के लिए तो आप बार बार नहीं जुट जाते हैं।
मजबूरी ये है जी, अरे भाई साहब रुको, मजबूरी ये है दूसरे टैक्सी स्टैंड क्या है,
नहीं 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 नहीं
क्या बात हो गई, क्यों क्यों हटा रहे हैं अध्यक्ष जी को?
टैक्सी
आप बिल्कुल हटा दे रहे हैं सामने।
ये भी क्या है, मेरा नाम कमलजीत गिल है,
देखिए सारे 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 जो
ये सब एक ही थे,
रोडे
हैं,
हम लोग सब एक ही है।
ड्राइवर एसोसिएशन का अध्यक्ष हूँ, आई फैट का वाइस प्रेसिडेंट रहता हूँ,
सारे जो हैं यहाँ पे बोलने का हक रखते हैं।
सामने आ जाइए, सामने आ जाइए।
सामने ही हूँ मैं। सुनो, मजबूरी क्या है, जितने भी छोटे मोटे स्टैंड थे, टैक्सी स्टैंड, जहाँ से हम लोगों को ड्यूटियाँ मिलती थी, वो स्टैंड अब बंद हो चुके हैं। क्यों बंद हो चुके हैं? क्योंकि उनके ड्राइवर भी ओला उबर में गाड़ी चला रहे हैं। अगर वो स्टैंड आज होते तो हमें ओला उबर की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं थी, लेकिन ये ओला उबर को इन्होंने, ओला उबर वालों ने मोटा पैसा देकर ड्राइवरों को लालच दिया और स्टैंड ख़त्म करवा दी, टैक्सी स्टैंड। आज टैक्सी स्टैंड सिर्फ कॉर्पोरेट ड्यूटी के अंदर ही डिपेंड है, जिनकी ढाई ढाई महीने बाद पेमेंट आती है। अगर डेली पेमेंट अगर अब पहले हमें मिल जाती थी, पंद्रह बीस दिन बाद पेमेंट मिल जाती थी, एडवांस मिल जाता था, लेकिन अब उनका वो काम है ही नहीं। ट्रांसपोर्ट का काम, छोटा मोटा काम, आठ घंटे अस्सी किलोमीटर, चार घंटे चालीस किलोमीटर ख़त्म कर दिया है। ये मजबूरी है इनके साथ गाड़ी चलानी पड़ रही है कि आठ आठ लाख की गाड़ी ले ली और छः छः रुपये किलोमीटर में चलाने पड़ रहे हैं, उसका गालियाँ सुननी पड़ रही है, एसी चलाओ वो चलाओ। उसका सरकार ने सीएनजी का रेट बढ़ा दिया। सरकार को तो खुद शर्म आनी चाहिए, गरीबों की सरकार बोल के उन्होंने हमारी गरीबों का।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम कमलजीत गिल है, मैं सर्वोदय ड्राइवर एसोसिएशन ऑफ दिल्ली का अध्यक्ष हूँ, आई फैट का नेशनल वाइस प्रेसिडेंट हूँ।
अध्यक्ष जी पे इतना भड़क गए, कभी सरकार पे भी भड़केंगे?
<laughs> सरकार पे भड़केंगे मेरे मैडम, देखना आप अभी ये सरकार पे ही भड़क रहा हूँ मैं, मोदी जी पे भड़क रहा हूँ।
मैं क्या देखूं, मेरा मेरा तो सवाल है, मेरा काम है ये सवाल करना।
आपने आठ आठ लाख के
जिस तरीके से आप अभी इन पे भड़के हैं, क्या सरकार पे भी भड़केंगे?
नहीं, कुछ कुछ
क्या सरकार को भी सत्ता से खींचेंगे?
सरकार तो सत्तर से खिंच गई है, सत्तर रुपए का तेल जिसने आने दो वोट, आने दो वोट।
कहाँ खींच गई?
सरकार का काम क्या है? हिंदू मुसलमान के झगड़े करवाना है। और इस सरकार का, इसका शुरू से काम है सरकार का, सरकार के अध्यक्ष प्रधानमंत्री जी, क्या मैं बोलूँ मैं बात, इस सरकार का काम, इस काम सरकार का काम ही हिंदू मुसलमान की लड़ाई कराना।
सरकार करा रही है हिंदू मुसलमान। बोल दीजिए, बोल दीजिए, गुस्सा निकालिए अपना।
दिल्ली में आज तक कभी नहीं हुई, अब क्यों हो रही है? इसे पता है महंगाई कर दी है, इनको लड़ाई करवाऊंगा। अरे कुतुब मीनार में भेज दिए भैया कुछ बंदे के मंदिर है ताजमहल, अपने ही बंदे भेजे और किसके बंदे?
अपने बंदे भेजे हैं, अपने बंदे। कौन बंदे हैं उनके?
वो अपने जो दो गेहूं कौन सा कलर है, ऑरेंज कलर, वो कलर डाल के जाते हैं नहीं कि ये अपने परमानेंट भगवा कलर।
गेरुआ, भगवा, भगवा खुल के बोल दीजिए
अब दूसरी बात, अरे खुल के बोल रहा हूँ सुनो, अरे ट्रांसपोर्ट के सुन लो, ट्रांसपोर्ट का सत्यानाश करने वाले हैं वो।
सर।
अरे ताजमहल को, ताजमहल, ताजमहल को मंदिर बनाने वाले शिव जी का, कौन आएगा इंडिया के अंदर, कौन देगा?
ट्रांसपोर्ट क्या दिल्ली में नहीं है या सरकार की सत्ता में नहीं? मंदिर है उसके नीचे।
अरे अरे लोग पता क्यों आते हैं इंडिया के अंदर? कि प्यार की निशानी है ताजमहल। मंदिर तो यहाँ पर मंदिर अमरनाथ चले जाओ, अमरनाथ क्यों नहीं जा रहा अंदर आदमी?
तेजो तेजो महल बता दिया उसे, उसके नीचे शिवजी का जो है खजाना गड़ा हुआ है, मंदिर है।
भूखा मरेगा हिंदुस्तान, ताजमहल का नाम जिस दिन तेजो रख दिया, भूखा मरेगा, कोई नहीं आएगा यहाँ पर ताजमहल के देखने के चक्कर में।
दावा कर रही है वो रानी दिया जी, दिया नाम करके ये जो है राजस्थान से।
अरे भैया, अरे क्यों झूठ बोल रहे, झूठे लोग हैं ये, झूठे लोग हैं, झूठ बोल रहे।
कौन झूठे लोग हैं?
अरे ये मीडिया के चैनल नहीं मिलेंगे इंडिया में, खेती बाड़ी करनी पड़ेगी। इतने सुनो, ये जो काम कर रहे हैं ना, ये ताजमहल बना रहे हैं, ताजमहल ट्रांसपोर्ट भूखे मरेगा ड्राइवर जो वहां पर यहाँ पे आग, दिल्ली से आगरा लेकर जाता है, साइड से कराने लेकर आता है, भूखा मरेगा जब ताज मंदिर देख रहे हैं।
तो मतलब हिंदुस्तान में मंदिर आप बनने नहीं देंगे। वो नीचे अगर मंदिर मिल रहा है तो आप मतलब उसका विरोध कर रहे हैं।
मंदिर मैडम जी, पूजा मैडम जी, जब मिल जाए ना मंदिर बता देना।
मैं क्या बताऊंगी, मैं तो रिपोर्टिंग कर रही हूँ, मैं तो आप काम कर रही हूँ।
नहीं मेरी बात तो आप बता देना मेरे को, अरे मंदिर भी दिखा देना मेरे को आप।
क्या वाकई में उसके नीचे मंदिर है या फिर कुछ और है?
कैसी बातें कर रहे हो, तो आपको नहीं पता किसने बनाया वो, आपको नहीं पता किसने बनाया?
मुझे सब, मुझे तो पता है।
पता है तो फिर क्यों ये बेवकूफ बना रहे राजस्थान के लोग? राजस्थान के लोगों ने पत्थर भेजा था, राजस्थान के लोगों ने भेजा था पत्थर, मकराना मार्बल, मकराना मार्बल ताजमहल में बनाकर रानी, क्या नाम है, रानी दिया, इन्होंने ही भी, इन्होंने ही मकराना मार्बल दिया था राजस्थान में।
क्यों बेवकूफ बना रहे हैं? मुमताज की
पता है आपको मकराना मार्बल कैसे बना वो?
किन्होंने दिया था?
राजस्थान वालों ने दिया, मार्बल निकलते ही वहां से।
राजस्थान वालों ने ही दिया, अब राजस्थान वाले ही जो है तेजो महल बता रहे हैं।
तेजो महल ये गुमराह कर रहे हो वहाँ पर। तेजो महल कैसी बातें कर रहे हो आप,
देखिए सबसे
आपके पास भी आऊंगी।
कैसी बातें कर रहे हो आप? तेजो महल हो सकता है यार? अपनी माँ कसम खा के बता दो, तेज महल हो सकता है मैडम?
माँ, माँ,
अरे दिया रानी को बता रहा हूँ मैं कि तेजो महल हो सकता है क्या? वो क्यों झूठ बोल रहे हो, झूठ बोल रहे हो?
क्यों मैडम जी मुद्दे को मत भटकाइए। ओला उबर, ओला उबर
ओला, ओला उबर जाती है यार, ओला उबर जाती है।
मुद्दे को सर मैं नहीं भटका रही हूँ। देश में मुद्दा, मुद्दे को भटकाने वाली सरकार है।
अब ओला उबर ताजमहल नहीं जाएगी, अनपढ़ अनपढ़ आदमी ओला उबर ताजमहल नहीं जाएगी।
सरकार के खिलाफ बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे?
सब जाएगी,
कब जब तेजो महल जाएगी मथुरा जाएगी,
सरकार के खिलाफ बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे?
बोलेंगे क्यों नहीं बोलेंगे?
आवाज उठाएंगे कि नहीं उठाएंगे?
तेजो महल जाओगे मथुरा जाओगे, मथुरा जाओगे।
या इसी तरीके से अपने आप को मरता हुआ देखेंगे?
ये कचरा सरकार है, कितना भी बोल लो ये सुनने वाला है नहीं।
यहाँ बैठे किससे हैं गुहार लगाने के लिए बताइए, किससे गुहार लगाने बैठे हैं?
ये ओला उबर के रेट बढ़ाना हमें। सरकार से,
सरकार क्या कर रही है उसका काम बताइए।
ऐश ऐश कर
सरकार कुछ नहीं कर रही है।
तो फिर
रही है सरकार,
वो
ऐश करे मैम, ऐश करे।
सरकार की बात कर दी, आप बोल रहे हैं मुद्दे को मत भटकाइए।
ना ना, ये मंदिर मस्जिद हमें नहीं करना।
मुद्दे को भटकाने वाला कौन है सब जानते हैं।
मंदिर
सरकार है,
देखिए देखिए, मंदिर मस्जिद नहीं करना हमें।
मंदिर मस्जिद मैं कर रही हूँ,
हमें जिस पोजीशन में
सरकार कर रही है, सरकार।
मुद्दे को भटका कौन रही है?
सरकार भटका रही है, भटका रहा है।
बस सरकार भटका रही है। सारा जवाब भी आप दे रहे हैं, क्वेश्चन भी आप पूछ रहे हैं, कैसे चलेगा?
हाँ जी, ना ना, मंदिर मस्जिद, मंदिर मस्जिद नहीं के ओला का रेट की मैम, ओला का रेट के लिए हम लोग यहाँ पे आए।
मंदिर मस्जिद मैं कर रही हूँ, मस्जिद मैं बनवा रही हूँ, तेजो महल कौन कर रहा है आप बताइए?
वो हमें नहीं मालूम तेजो महल कहाँ है, ठीक है ना, वो हमें उसको बोलना ही नहीं, नहीं
हाँ, क्यों नहीं मालूम? इस
बंगाल में, बंगाल।
मालूम।
देश में नहीं रहते, रोहिंग्या कहलाएंगे आप, इस देश में नहीं रहते,
हमारा मैम, हमारा मुद्दा है कि रहते हैं हम यहाँ
मुद्दे मुद्दे यही है, महल बाहर महल
रोहिंग्या बनने को
पे रहते हैं।
क्यों बनने दे,
तैयार है फिर रोहिंग्या
हाँ जी,
टूरिस्ट जगह को खराब कर दो, कश्मीर का नाम कुछ और रख देंगे।
बनेंगे, फिर रोहिंग्याओं को देश से निकाला जाए।
उसका जवाब हमारा पास नहीं है। हमारा पास ये है कि ओला उबर का रेट बढ़े और सीएनजी का रेट कम हो, बस उसी का।
अरे मैम हम लोगों का ये है कि सरकार अपनी कोई ऐप आए ओला उबर कमला प्रसाद।
क्या नाम है आपका?
मैम,
आपका क्या नाम है?
लक्ष्मीकांत, लक्ष्मीकांत,
मैम बात
लक्ष्मीकांत जी बंगाल से रोहिंग्या साबित हो जाएंगे।
हाँ कोई बात, फिर रोहिंग्या की बात नहीं, नहीं रेट की बात है, ओला उबर सरकार रोहिंग्या के बारे में बात ही नहीं करना, नहीं बोलना बिल्कुल
हाँ, बोल लीजिए सरकार क्या कर रही है? नहीं बोलेंगे आप, रोहिंग्या बन के ही छोड़ेंगे। अब क्या बात रखना चाहते हैं ये बताइए। भूल गए मुद्दा, भूल गए हैं ये
ना ना, भूल गए नहीं,
भुलवा दिए मैम।
मुद्दा, भूल गए हैं।
बात है ओला उबर की बात है मैम, बात है कि हम लोगों को सरकार से लड़ना है।
ओला उबर का रेट बढ़ाना कैसे बोल। हाँ।
देखिए कि सरकार को हम लोग लाए थे।
कैसे लड़ेंगे? मुद्दा भूल जा रहे हैं,
नहीं मुद्दा नहीं बोल रहे, बात इधर उधर हो रहा था ना मैम।
कैसे लड़ेंगे? हाथ पांव से लड़ेंगे? कैसे लड़ेंगे?
नहीं नहीं, हम लोग एकता बनाकर लड़ेंगे, अपने भाइयों के बीच लाएंगे।
कलम से लड़ेंगे?
कलम से लड़ेंगे,
कलम तो, कलम तो बोल रहे बिक गई है।
कलम तो हम, अरे कलम एक ही तो बिकी है, हाँ बाकी कलमें तो नहीं बिकी है। कलम एक ही तो बिकी है, बाकी कलमें तो नहीं बिकी है। सरकार से हाथ जोड़ के विनती है, श्रीलंका मत बनवा लेना। श्रीलंका लंका में लोगों ने
श्रीलंका में क्या हो रहा है पता है?
पता है ना, श्रीलंका मत बना लेना, गद्दाफी की तरह अपना हाल मत करवा लेना।
ये, ये सीधे सीधे चेतावनी दी जा रही है, वार्निंग।
वार्निंग, चेतावनी।
ये आप देख लीजिए,
मेरे को मार दो गोली, मेरे को मार दो गोली, क्या हो जाएगा? तब हर घर में भ-, भगत सिंह पैदा होएगा। समझ गए ना? एक को मारोगे, कितनों को मारोगे, कितनों को मारोगे?
डर नहीं लगता।
मरने से किसे डर लगता है? कौन है जो आदमी जिंदा रहेगा बताओ? मैं भी नहीं रहूंगा।
मैम एक दिन तो मरना ही है ना।
भाई साहब आप लोगों के लिए मरूंगा ना तो ज़्यादा अच्छी
अभी सब एक ही
देश के लिए करके जाएंगे, कुछ कुर्बानी दे के जाएंगे देश।
देश के लिए, अपने ड्राइवर भाइयों के लिए करके जाएंगे। और इस बढ़ी हुई महंगाई जो उन्होंने महंगाई बढ़ा दी है, अब सैलरी भी बढ़ाओ। पहले महंगाई बढ़ती थी सैलरी बढ़ती थी, लेकिन अब महंगाई बढ़ती है तो महंगाई बढ़ती है, सैलरी बढ़ती ही नहीं है, सैलरी कम हो जाती है।
यानी कि ऐसा हो रहा है अमीर और अमीर, गरीब और गरीब।
गरीब गरीब तो है ही नहीं मैडम, गरीब तो खत्म ही हो गया,
गरीब और गरीब तो सर ऐसा
सरकार बोल रही थी गरीबी खत्म करेंगे, क्या गरीबी गरीब को
खत्म हो गया, खत्म, गरीब
नहीं नहीं वो कह रहे
खत्म कर?
खत्म हो गया, हो गया, हो गया खत्म।
थे वो गरीबी ने गलत बोल दिया, गरीबी खत्म करेंगे, गरीब ही खत्म करेंगे बोला था, गलत सुन लिया।
अच्छा,
जैसे बोलो विकास आने वाला है, अगर विकास तो रोज आ रहा है और आपको ही नहीं दिखाई दे रहा है।
कौन बोल रहे थे विकास आएगा, अच्छे दिन?
वो विकास अच्छे दिन नहीं है ये क्या है?
मेरे को लग रहा है विकास दुबे ही थे वो जो आए थे,
विकास दुबे थे जी जी बाबा,
हाँ विकास, हाँ जी, विकास जी आ गए थे, अच्छे दिन आ गए हैं।
ऐसा ही विकास आ रहा है।
देखो आपके सामने पानी की बोतल हाथ में रह गई, खत्म ना हो जाए, बीस रुपए का पानी,
आठ सौ पचास रुपए की पानी की बोतल शाहजी पी रहे हैं,
और हम देखो बीस की पी रहे हैं,
वो भी बीस के अभी है, नकली, वो भी नकली है, वो भी नकली है।
वो भी किसी ने लेके दी है भाई ने, वो भी किसी ने लेके दी है।
लेके दिए, पैसा ही नहीं हो पा रहा है।
पैसा सीएनजी तीन सौ रुपये लेके एक आदमी निकलता है। सुनो मेरी बात भाई, सीएनजी एक आदमी तीन सौ रुपये लेके लिखता है डिजायर गाड़ी लेकर, वो चार किलो सीएनजी डलवाता है। उसके बाद जब वो ना उसको ख़त्म हो जाती है ना तो उसको आठ सौ रुपये का काम हो जाता है ड्राइवर के पास। उसमें जब उसने दोबारा सीएनजी डलवाई साढ़े छः सौ रुपये की। और वो ड्राइवर फ़ोन कर रहा है मेरे को कि गिल भाई मैंने साढ़े आठ सौ प्लस तीन सौ रुपये, ग्यारह सौ रुपये मेरे लग गए हैं, मेरी साढ़े नौ सौ की, जिसमें तीन सौ रुपये मेरे घर से, साढ़े नौ सौ की तो मेरी सीएनजी डल गई, आठ सौ रुपये का मैंने काम करा, मैं आने वाले टाइम पर तो मेरी सीएनजी ज़्यादा की डलती रहेगी, मैं क्या कमाऊंगा, क्या घर पर लेकर जाऊंगा। ये बात हुई क्योंकि तीस किलोमीटर उसकी खाली चलेगी गाड़ी, आधे से ज़्यादा तो गेस्ट दो चार पाँच किलोमीटर से बुलाते ही है गाड़ी, दो चार पाँच किलोमीटर ड्राइवर खाली भी घूम लेता है सीएनजी डलवाने के लिए। तो देखो इस ड्राइवर का क्या हाल होगा। वो ड्राइवर है हम, वो परेशान आदमी है हम, जिनके बच्चों के दो साल बाद स्कूल खुले हैं, जूते बड़े हो गए पैरों के स्टूडेंट के, यूनिफॉर्म में छोटी हो गई है, किराए बढ़ गए, स्कूल के बैग भी लेने, हम वो वो माता पिता हम लोग हैं, ठीक है ना। हम वो भाई हैं जिन जो अपनी बहनों का ख्याल नहीं रख पा रहे दो साल से, ठीक है ना। हम वो पिता हैं जो अपने बच्चों का ख्याल नहीं रख पा रहे। अरे मकान मालिक को किराया नहीं दिया कुछ लोगों ने,
मेरे साथ भी तो वही सीन हुआ।
इनके साथ ये हुआ, ये दो महीने दो महीने ये भाई कार में रहे हैं किराया ना देने की वजह से, दो महीने कार में रहे हैं, दो महीने कार के अंदर रहे हैं,
अभी यहाँ बैठ रहे हैं, कार में रहे हैं आप।
जी जी, आप
क्या करते हैं किराए।
क्या नाम है आप?
पहले तो आपके चैनल को नमस्कार और आपको भी नमस्कार, जितने सारथी भाई हैं सभी का नमस्कार, सभी का भाई मित्र मैं इरफान मंडावली दिल्ली से। आज जैसा कि अभी काफ़ी ऐसे हमारे भाइयों के आपने जो परेशानी है वो आपने सुना, आपका भी शुक्रिया। अभी जो समस्या लेकर के आप लोगों के आप हमारे सामने आए और हम भी आपके सामने आए कि खास करके जैसे
दो महीना गाड़ी में बिता दिया आपने, ऐसी क्या मजबूरी है?
जी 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 दो महीने हम गाड़ी में बिताए। मजबूरी यह है मैम कि हम मकान के भाड़ा नहीं दे पाए, किराया नहीं दे पाए।
क्या काम करते हैं?
देखिए मेरे पास एक गाड़ी है जी जिसका नाम वैगनार है, टैक्सी गाड़ी है, मैं चला।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम मोहम्मद इरफान है जी। आ, जी अभी आ, जैसा कि अभी हम कुछ और मुद्दे पे बातें कर रहे थे महंगाई के ऊपर, तो महंगाई का मुद्दा जो है अभी इस टाइम ऐसी हालत है मैडम जी कि आज की बात बताता हूँ या कल कल की बात भी बताता हूँ।
मोहम्मद इरफान जी।
मैं कल जब गाड़ी सफा वफा करके काम से निकला, मेरे पास एक रुपये नहीं था, मेरी गाड़ी में सीएनजी नहीं था। मैं अपनी बेगम से बोला, बेगम जी मुझे पाँच सौ रुपये दे दो, हम आपको शाम को रिटर्न दे देंगे। बेगम ने एक शर्त रख दी कि शाम को अगर नहीं मिलेगा तब क्या होगा आपका। मैंने कहा जी बिरयानी बना लेना, भूख लगे खा लेना, कमाई होगा पाँच के जगह छः सौ रुपये दे देंगे। दे दी बेगम ने। जब हम कल काम किए दो हज़ार रुपये का, दो हज़ार का काम किए जी, तो उसमें मेरे जो सीएनजी फूक गए पंद्रह सौ रुपये का, बचे कुछ भी नहीं। जब हम घर गए तो रात को खाना भी नहीं मिला। मैडम ऐसी हालत कर दी है, खर्चा रुपया।
मतलब आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया,
बेगम ने घर से भी बाहर रात को निकाल दी, करा पाँच सौ, हाँ कि पाँच सौ रुपये मेरे कल वाले दो दो पहले, और उसके लिए रात को मैं काम पे भी निकला।
निकाल दिया घर से बाहर। सरकार को तरस नहीं आ रहा है आप,
अरे उनका तो मैं कह रहा हूँ जी बड़े बड़े जूई कान में और सरों में हो गई है, कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा, गरीब की आवाज़ उसके कानों तक नहीं जा रही है। ऐसी हालत हो चुकी है हम लोगों का।
विदेशी दौरा चल रहा है,
विदेशी दौरा, जहाज खरीद रहे हैं जी, अपनी अपनी जहाज पर्सनल, चाय बेच के सोच के उसने आ, अगर हमें लग रहा है कि चाय चाय के दुकान हम भी खेल लेंगे तो हम भी हो सकता है गाड़ी वो फ्लाइट तो नहीं ले सकते, हो सकता गाड़ी ले तो छोड़ो, तो मजाक की बातें हैं।
सोचिए स्टॉल लगाए फिर चाय का आप भी।
अब हकीकत बात यह है मैडम कि अभी महंगाई के ऊपर जैसे हमारे बहुत सारे
तो गुमराह कर रही है महंगाई के नाम पे सरकार,
बहुत गुमराह, बहुत ज़्यादा हम लोग को गुमराह कर दिया और ऐसा कर दिया है कि मरने के लिए मजबूर कर रही है सरकार की भाई ड्राइवर ख़त्म हो जाए। अभी उनको पता है सरकार को कि ड्राइवर नहीं रहेगा तो खुद भी घर से बाहर नहीं निकलेगा, उसको भी चलाने वाला ड्राइवर है, सेफ्टी भी उनका ड्राइवर। कोई भी कस्टमर हमारे साथ बैठता है तो हम उनके बॉडीगार्ड भी हैं और पूरा सुरक्षा से उसके घर तक मंजिल तक भी पहुंचाते हैं। इतनी पावर हमारे ड्राइवरों में। और मैं सबसे बड़ा जो आप लोगों को हाथ जोड़ के निवेदन करना हूँ सभी सारथी भाई से कि भाई एक हो जाओ, एक हो जाओ, अपना पावर दिखाओ। और अगर अपनी हक की लड़ाई और अपनी हक की ये करनी है तो भाई एक बन करके आप एक इसलिए करेंगे जब तक, क्योंकि आज के टाइम
कैसे करेंगे एक?
हम अपने भाई साहब को वोट देंगे, इनकी पार्टी को वोट देंगे हम, वो होंगे।
अपने भाइयों को, अब जैसे हमारे हमारे जन सेवा पार्टी हमारे आए हुए हैं,
तो पार्टी बनाने ही आए हैं यहाँ पे,
पार्टी बनाने तो भाई साहब आए हम तो वोट वोटर है, हम तो
पार्टी तो बन चुकी है हमारी।
पार्टी बनाने आए हैं सर,
हम तो वोटर है जी। सर जी आए हैं।
पार्टी पिछले साल रजिस्टर्ड हो चुकी है, पार्टी रजिस्टर्ड हो चुकी है, ठीक है।
मैडम।
ये अब ड्राइवर जो है वो जागरूक हो रहा है, ड्राइवर अब जाग चुका है और उसको मालूम है कि सरकार हमारे पास अगर अभी नहीं झुकी है तो वोट मांगने जब आएगी तब झुकेगी। तब
झुका देंगे।
बिल्कुल बिल्कुल केजरीवाल बना सकते
तब तब इनको
मैडम
हैं।
मैडम मैं बताता हूँ, मुद्दे सब भटका रहे हैं।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम राजीव कश्यप, मैं बुराड़ी का अध्यक्ष हूँ इकोनॉमी रेडियो टैक्सी से।
सारे अध्यक्ष हैं, कोई नॉर्मल पर्सन नहीं है।
मैं हूँ जी, मैं हूँ, मैं तो
पैसों में आए हैं क्या?
देखो मैडम, मेन मुद्दा हमारा ये है, हमें मिनिमम रेट मिलना चाहिए।
बिल्कुल नॉर्मल हूँ।
मिनिमम रेट हमारे को मिल नहीं रहा जो हमें चाहिए।
मुस्कुरा रहे हैं, देखिए परेशानी झलक ही नहीं रही है।
नहीं नहीं, वो, वो थोड़ा मैडम
हाँ? परेशानी है ही नहीं। देखिए शर्ट देख लीजिए इनकी, शर्ट तक सिलाई करके जो है पहन रहे हैं।
मत बोलो यार भाई, भाई भाई भाई
परेशानी देखोगे, देखो और देखो क्या देखो,
ये देखिए मतलब अपने दर्द को हंसकर छुपा रहे हैं।
भाई बोलो मत ना, अपने आप देख लो भाई।
सच्चाई अगर जान ले तो दर्द को छुपा रहे हैं,
ये हाल है हमारा मैडम जी। जब से केजरीवाल आया 2014 में, बड़े ने, हाँ केजरीवाल ही कर रहा है जी
केजरीवाल ही कर रहे हैं, मोदी सरकार नहीं कर रही।
मोदी तो जी जी देखो इन्होंने देखो ये है,
हम इतना जो मुस्कुरा रहे हैं अपने
महंगाई डायन खाई जाते हैं, पूरा खा गई, डकार भी नहीं ली,
पूरा खा गई। हाँ जी बिल्कुल, डकार भी नहीं पचा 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 लिया बिल्कुल, सब कुछ डकार वकार सब अंदर ले गया।
हाजमोला खा के
हाँ
देखिए केजी जो केजरीवाल जी हैं उनको कहीं ना कहीं सोचने पे मजबूर होना पड़ेगा, क्योंकि जिस ड्राइवर को, जिस ड्राइवर के ऑटो में बैठ के, जिस ड्राइवर के टैक्सी में बैठ के वो वोट मांगने निकले थे, उन्हीं के दम पे जीत के आए, आज उन्हीं को उन्होंने रुष्ट कर दिया है।
देखो
कोई भी बात नहीं मान रहे हैं। जब से वो बने हुए हैं तब से उन्होंने एक रुपया रेट नहीं बढ़ाया किसी भी टैक्सी के किराए में, किसी भी ऑटो के किराए में। और सीएनजी जो तीस बत्तीस रुपये थी, आज चौहत्तर रुपये कर दी है। कभी वो सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर फेंक देते हैं कि वो घटा नहीं रही है, कभी कुछ बोल देते हैं। अरे जब आप पे, जब आप पर, जब जब आपको ज़रूरत पड़ती है तो आप एक रात में पंद्रह रुपये घटा देते हैं।
मैडम मिनिमम रेट तो मिलना चाहिए ना, हर चीज़ का रेट होता है, हर चीज़ का रेट होता है, हर चीज़ का रेट होता है मैडम, हमारा रेट क्यों नहीं फिक्स कर रहा कोई?
आपने ही पंद्रह रुपये घटाए थे ना एक रात में, तो अब क्यों नहीं घटा सकते आप? आप बिजली फ्री दे सकते हो, पानी फ्री दे सकते हो, बसों में राइड फ्री दे, दे सकते हो, सब कुछ कर सकते हो, तो ड्राइवर कोई को दूसरी दुनिया से आया है? वो भी तो इसी दिल्ली का वासी है, आप ही को वोट डालता है।
फ्री कहाँ जा रहा है, सबका टैक्स जा रहा है, कट रहा है तो अब जा मिल रहा है।
हर चीज, चाय पीते तो भी टैक्स, पानी पियो तो टैक्स, शौचालय जाओ तो टैक्स, सब चीज में
फ्री कुछ भी है
तो दिखाने के जैसे हाथी के दांत है ना, दिखाने के और खाने के और, इन्होंने इस तरीके से दस लोगों को।
टैक्स तो दे रहे हैं हम उन्हें। अरे टैक्स, टैक्स तो सब चीज में दे रहे हैं हम लोग, और टैक्सी पे ध्यान। और सरकार को पता है कि वहाँ जो हम आए हैं उस मंजिल तक आए, तुम्हें कौन जानते थे? मैं सरकार को बोलता हूँ जो अभी बैठे हुए केजरीवाल सरकार, उनको कौन जानते हैं?
किस सरकार को?
जानने वाले, मेहनत करने वाले, हम टैक्सी खास बंदे, और उसको लाने वाले कौन है?
आम आदमी है पर खास बन गए।
हम, हम ऑटो टैक्सी ड्राइवर।
अब क्या करेंगे?
अब क्या करना है? कुर्सी पे बैठा भी सकते हैं जनाब, तो कुर्सी से उतारने का भी पावर रखते हैं हम।
मैडम अगर ता, ताज पहनाना जानते हैं तो ताज उतारना भी जानते हैं।
ताज पहनाना जानते, ताज उतारना भी जानते हैं।
बिल्कुल, हमारे हमारे दम पर ये बने थे, हमने ही इन्हें ताज पहनाया था और हम ही उतारेंगे।
टेंशन मत लीजिए, बस आ गई समय, समय आ गई है, आ गई समय उनका भी।
समय नजदीक है।
कैसे उतारेंगे?
ऑटो वाले जितने चलाते हैं ना, देखना एक बार, उनके पास आधार कार्ड नहीं है, वोटिंग कार्ड ही नहीं उनके पास दिल्ली का। आधे से ज़्यादा ऑटो वालों के पास।
अभी देखिए
कैसे ये, ये तो हमारा ड्राइवर भाई है, एक एकता कैसे भंग करेगी सरकार? करेगी क्या?
अब तक तो ड्राइवर गुलाम बना रखा था ओला उबर ने, अब तक तो ड्राइवर गुलाम थे और हमें पता लग रहा है कि सरकार खुद गुलाम है, मोदी खुद गुलाम है।
वोट दिया केजरीवाल।
हम्म, किसके गुलाम है?
ओला उबर ने, ओला उबर ने खरीद रखा है मोदी को, केजरीवाल को खरीद रखा है, ओला उबर ने केजरीवाल को खरीद रखा है।
ओला उबर।
देश के प्रधानमंत्री ओला के प्रचार मंत्री हैं।
गे-, गे-, कैलाश गहलोत के बाद बात करने गए हम।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम करणजीत गोठवाल है, गुड़गांव से आया हूँ।
आप भी किसी अध्यक्ष अध्यक्ष हैं?
मैं कुछ नहीं हूँ, ओनली ड्राइवर हूँ।
क्या बीत रही है दिल से? गुड़गांव से दिल्ली आए हैं जंतर मंतर,
बीमार हूँ मैं एक हफ्ते से, दवाई खा के आया हूँ यहाँ पर, जब भी लेट हो गया मैं।
बीमार बताओ, बीमार
बीमार होने के बाद भी यहाँ आ रहे हैं।
यकीन नहीं हो तो वीडियो जिया लाल जी के पास कल की वीडियो मेरे देख लो आप।
भाई, मैं भी आज दवाई खा के आया हूँ अभी सुबह।
जो बात है वो बात करने दो ना।
ठीक,
19 अप्रैल को हम गए थे कैलाश गहलोत से बात करने।
बता दिया उन्होंने। अभी ये बताइए,
मैं दोबारा बता रहा हूँ ना, उसने ये बात बोली कि हम ओला उबर कुछ नहीं कर सकते।
हम्म, हम्म,
क्यों नहीं कर सकता भाई? तेरे को सत्ता बिठा रखा, पब्लिक ने बिठा रखा, ड्राइवर ने बैठा रखा।
ओला उबर के लिए हम कुछ नहीं कर सकते, ऐसा बोल दिया।
उसने खुद बोला है, हम 8 बंदे थे कैलाश गहलोत ने, मैं खुद मीटिंग में शामिल था।
किसने बोला है? अच्छा, हम्म,
तो वो, वो क्यों नहीं कर सकते? क्यों नहीं कर सकते? वो वोट दिया, ड्राइवरों ने वोट दिया है, सत्ता बिठाया है, इसलिए बिठाया ना कि गरीबों का भला करे, कोई परेशानी उस प्रसंग को ख़त्म करो। इस, इस चक्कर में हमें ये लग रहा है कि कैलाश गहलोत को, केजरीवाल को ओला उबर ने खरीद रखा है।
और फिर कैसे पिछले हफ्ते बुलाया ओला उबर को अपने पास, अगर उसका किराया नहीं तय कर सकते तो कंप्लेंट में कैसे पिछले हफ्ते बुलाया?
अच्छा, अब यहाँ कितनी बार आप लोग बैठ चुके हैं, अब क्या करेंगे?
ये तो नहीं पता कितनी बार बैठ चुके हैं भाई।
आप, आप यहाँ बैठे हैं, आपको मालूम नहीं।
मैम हम लोग बैठते ही रहेंगे,
नहीं, हर हफ्ते बैठेंगे हम यहाँ पे, हर हफ्ते मंडे टू मंडे यहाँ पे।
मेरे को, मैं कितनी बार बैठ चुका हूँ ये मैं नहीं बता सकता आपको कि मेरे पास गिनती नहीं है।
डिजिटल ऐ-, ऐलान बता रहे हैं कुछ
डिजिटल हड़ताल हर सोमवार के सोमवार डिजिटल हड़ताल रहेगी।
चल रहा है, चल रहा है।
हर सोमवार,
जैसे हर सोमवार जैसे हर आदमी की संडे की छुट्टी होती है, उसी तरह दिल्ली एनसीआर के जितने ड्राइवर हैं वो सभी अब सोमवार को अपनी ऐप से छुट्टी रखेंगे।
ऐसे कर लो, ऐसे, हाथ ऊपर करो, हाथ ऊपर।
बिना ऐप के वो गाड़ी चलाना चाहे चला सकते हैं, लेकिन ऐप की अब छुट्टी रहेगी हर सोमवार।
तो आम जनता जो है उसको दिक्कत नहीं होगी।
हम भी तो जनता हैं,
मैडम हम इतने साल से
मैम, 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 मैम,
हम भी तो जनता हैं, हम भी जनता हैं, हम ही नहीं सरकार को जिता के भेजा है।
आप जनता है, जनता को ही दुखी करेंगे। सरकार से
अरे मैडम हमें मिनिमम रेट तो मिले।
हम जनता को दुखी नहीं करना चाहते हैं।
हम सरकार करवा रही है, ये सरकार की गलत नीतियां करवा रही है।
सरकार कर रही है, सरकार की गलत नीतियां कर रही है। अगर सरकार सीएनजी का रेट घटा देती है, हमारा रेट बढ़ा देती है, तो हमें किसी से क्या लेना।
ये
हम अपनी सर्विस पहले से देते आए हैं, आगे भी देते रहेंगे।
आगे अब क्या करेंगे? यहाँ पर अब बैठ चुके हैं इतनी बार, अब क्या करेंगे? अब आगे क्या कदम रहेंगे आप?
अब आगे जैसे आपने अभी खुद बोला, ड्राइवर जाग चुका है, जहर से जहर को काटने के लिए उसने पार्टी बना ली है।
हम्म,
सरकार सुनेगी ठीक है, नहीं तो अगली बार
सरकार के खिलाफ एक पार्टी खड़ी कर रहे हैं।
खड़ी कर चुकी है, खड़ी हो चुकी है, चार स्टेट में आ चुकी है और जो भी चुनाव आएगा उसमें हमारे पार्टिसिपेट उतरेंगे, लड़ेंगे और ड्राइवर समाज सारा उनको जिताएगा, क्योंकि कश्मीर से कन्याकुमारी तक जो हमारा ड्राइवर समाज है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट चौंतीस करोड़ लोग हैं और चौंतीस करोड़ लोग बहुत कुछ बदलने में सक्षम हैं।
जी हो गई। जब से ड्राइवर पार्टी
को सोचना पड़ेगा।
एकता में ही बल है मैम, एकता में। हमारे ड्राइवर जो है एकत्रित हो चुके हैं, अब जाग चुके हैं। इतना दिन तो सोए थे, पगला रहे थे।
कितने दिन से सोए?
हाँ हाँ, ओला ऊपर उनको लालच देती थी, अभी शर्त लगाई तो पगला जाएंगे, अभी यहाँ से भाग जाएंगे जंतर मंतर से।
अभी अभी मेरा फोन आया, बात सुनिए
हमारे ड्राइवर जो है ना वो लालची हैं, दो मिनट में बदल जाते हैं।
अपने ही भाइयों को लालची बता,
लेकिन हाँ भाइयों को बोलूँगा क्यों हमारे भाई हमारे साथ नहीं दे रहे हैं, तभी तो हमारे। अब बताइए मैम, रावण कितना शक्तिशाली था, राम से था ना। रावण ने बोल गया कि तुम्हारा विजय कैसे हुआ, तुम्हारे भाई तुम्हारे साथ थे, हमारा भाई हमारे साथ नहीं थे।
विभीषण है।
तो ये हमारे जो भाई है ना जो घूमकर भी दौड़ रहे हैं वो विभीषण हैं, उन्हीं के चलते हम लोगों को ये परेशानी झेलना पड़ता है। अब बताइए जंतर मंतर हम क्यों आए?
अभी अभी मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, आपने देखा होगा मेरे बाजू में काला रिबन बंधा हुआ है, ठीक है, ये हमने विरोध में बांधा है और ये हब
सिर्फ आपकी बाजू पे है, किसी की बाजू पे नहीं।
आज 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 हमने शुरुआत की है,
ये बाहर
अंदर रख लिया आपने।
आज शुरुआत की है।
जी
हर सोमवार को जितना भी ड्राइवर समाज है वो बाजू अपने राइट हैंड पे काला रिबन बांधेगा और विरोध में गाड़ी चलाएगा सरकार की गलत नीतियों के खिलाफ।
गाड़ी चलाएंगे या बंद कर देंगे उस दिन?
नहीं बंद रखेंगे
गाड़ी
बंद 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 कर
मैम,
सोमवार
देंगे जी, मंडे को बंद कर देंगे अब अगली गाड़ी अगले मंडे से बंद है गाड़ी का।
गाड़ी जो है, गाड़ी जो है अगले मंडे से बंद करना शुरू कर देंगे।
हर मंडे को
हाँ जी
हर मंडे को छुट्टी रहेगी, अब वीकली छुट्टी रहेगी ताकि ड्राइवर जो है उसको मेंटली रेस्ट भी मिले, फिजिकल रेस्ट भी मिले।
टैक्सी ड्राइवर जो
जी मैम जी
टोटल ड्राइवर समाज
जी मैम देखिए ड्राइवरों की जनसंख्या बहुत
टोटल ड्राइवर समाज।
धीरे धीरे, जैसे आप जाते हैं ना, आप मंदिर जाते हैं, रोज जाते हैं, रोज घंटी बजाते हैं, रोज प्रार्थना
काफ़ी है, धीरे धीरे जागेंगे। इतना बड़ा
मैं नहीं जाती मंदिर।
करते हैं, मस्जिद जाते होंगे, गुरुद्वारे जाते होंगे, चर्च जाते होंगे, अपने घर में ही कोई फोटो मूर्ति होगी उसके आगे माथा टेकते होंगे। तो उसी तरीके से आज शुरुआत हो चुकी है। जो लोग आज जा रहे हैं, कुछ लोग कल जाएंगे, कुछ अगले हफ्ते जाएंगे, लेकिन जाएंगे ज़रूर और एक दिन सबकी कामना पूरी ज़रूर होगी।
मैडम, ऐसा होगा ये मंडे नेक्स्ट मंडे होगा जो।
चलिए
मैडम मेरी बात सुनिए, अभी हमारे पे मेरा फोन आया जयपुर से और सुबह आया था कि चेन्नई से, कलकत्ता से
इस मंडे को
आप अपनी बात रखिए।
भी आ रहे हैं। बात ये रख रहा हूँ कि यहाँ तो सोमवार से हमने श्री गणेश कर दिया, अगले सोमवार से और राज्य से हाँ डिजिटल हड़ताल का आज से करा हमने,
श्री गणेश कर दिया, श्री चालीसा कर दीजिए, देखिए सरकार झट सुन लेगी।
हाँ कर रहे हैं ना। अब अगले सोमवार को देखो जयपुर में भी सोमवार को हड़ताल होगी।
ओ हनुमान चालीसा कर दीजिए, हनुमान चालीसा करेंगे।
मेरी बात सुनिए पहले, या आप बोल रहे हैं मैं बोल रहा हूँ।
मैं आपने बोला ना श्री गणेश कर दीजिए
अगले सोमवार से, अगले सोमवार से जयपुर में भी सोमवार की हड़ताल होगी, चंडीगढ़ में भी होगी, चेन्नई में भी होगी, कलकत्ता में भी, आस्ते आस्ते पूरे भारत के अंदर जहाँ जहाँ ओला उबर चल रही है वहाँ पर हड़ताल होगी हर सोमवार को डिजिटल।
बिल्कुल सही बात।
और एक दिन ऐसा आएगा नितिन गडकरी खुद आएगा, कदमों में झुकेगा ड्राइवरों के, उस दिन का इंतजार है हमें।
आप लोगों के।
हम भी इस देश के नागरिक हैं, हमें भी पूरा अधिकार है जीने का। महंगाई के हिसाब से जो सबको बढ़ता मिलता है, हमने क्या गलती कर रखी है? हमारे रेट क्यों नहीं बढ़ाते? नौ साल हो गई, हम कोई बाहर से आके बसे हुए हैं क्या? हम भी इस देश के नागरिक हैं।
पर सरकार नहीं समझ रही आपको नागरिक।
सरकार तो हमें भी गुलाम बना दिया, खुद भी गुलाम बनी हुई है। ऑल ओवर ने खरीद रखा है, ऑल ओवर ने खरीद रखा है केजरीवाल को, मोदी को, कैलाश गहलोत, नितिन गडकरी को।
ओला उबर की गुलाम है। कैलाश गहलोत को।
और एक दिन वो दूर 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 नहीं, जो मोदी खुद आएगा ड्राइवरों के कदमों में झुकने के लिए। पूरे देश के अंदर हर सोमवार को हड़ताल होगी, डिजिटल हड़ताल। आज तो एनसीआर का ड्राइवर जागा है, अगले सोमवार को और भी क्षेत्रों के ड्राइवर जागेंगे। बहुत अन्याय हो लिया, बहुत शोषण हो लिया
अभी हमने इन लोगों से बात की और जाना कि किस तरीके से ये लोग लगातार हड़ताल पे बैठ रहे हैं और सरकार गूंगी बहरी होकर बैठी हुई है सत्ता में। अब ये सत्ता की कुर्सी तक खींचने की बात कर रहे हैं और इन्होंने एक ऐलान किया है कि अब जो है डिजिटल हड़ताल होगी हर सोमवार को, पूरे भारत में इसी तरीके की हड़ताल करेंगे।
पूरे भारत में।
अब देखने वाली बात यह है कि इनको वाकई में न्याय मिलेगा या नहीं मिलेगा। जब तक के लिए देखते रहिए JANHIT AWAZ नई दिल्ली।